हेलो व्यू वाड़सन बॉक्सिंग इडिया में आप सब कास स्वागत है और महुम रान आज मेरे पास बजूरी वाइज यह है रेडमी नोच 11 प्रो प्लास फाइब जी स्मार्टफोन की 8GB 256GB वेरियन जा दूस्तों मेरे जब्लू कला मेरे पास यह रिवाइज यह और कुछ इस तरीकी से इसी स्मार्टफोन की बॉक्स यहाँ पर नजर आता है उपर लिखा गया है रेडमी नोच 11 प्रो प्लास 5G स्मार्टफोन 5G मेंशन किया गया है इडियाज नमबर वान स्मार्टफोन ब्रांड शामी का ब्रांडिंग चारु तरफ देखने को मिल जाता है साध डागन 695 का एक प्रोसेसर डिवाइस में दिया गया है इसके लवा 120 हर्ज रिफ्रेश्ट रेट के साथ इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले है 67 वाट फास्नि सपोर्ट के साथ यह डिवाइस है 108 मेगा बिक्सेल रियर के साथ यह डिवाइस है 8GB RAM 256GB ROM इसी स्मार्टफोन में ह और जलिए फिलहाल इसी Redmi Note 11 Pro Plus 5G स्मार्टफोन को सबसे बहले अनबॉक्स करते हैं उसके बारे में इसी स्मार्टफोन में बताऊंगा फोन की प्राइस स्पेसिफिकेशन सबी इस वडियो में जानने को आप लोगों मिलेगा तो चलिए फिलहाल इसी बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं उससे बहले गाईस हापने चैनल को सबस्क्राइब नहीं के नीचे दिये गए रैड वनों को यहाँ फिर वड़ बटन को क्लिक करके चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर उन करके रखना और यहाँ पे बॉक्स को घर दिया है आन और जैसे ही अन बॉक्स करते हैं उपर यहाँ पे शौमी के ब्राणिंग के साथ में एक सेक्शन को मिल जाता है वाइट कलर में इसी सेक्शन के अंदर यहाँ पे सीम इजेक्टर देखने को मिल रहा है इसके लवा या इसी सेक्शन के अंदर यहाँ पे टेंस्परेंट के इ देख लेते हैं यहां पर देख सेकतों एक अड़ाप्टर नजर आ रहा है काफी मजबूत और बहुत ही वेट है इस अड़ाप्टर का यह दूस्तों 67 वाट फास्ट चाड़ सर यहां पर प्रोवाइट कर दिया गया है इसी बॉक्स के अंदर बहुत ही तेजी दरीकिसे डिव स्मार्टफोन के साथ में मेरेज ब्लू कलर डिवाइज में लग अलग कलर है यह जो कलर है यह मेरेज ब्लू इसकलाब पैंतों हॉइट एंस लैथ ब्लेक तीन हुई कलर यहां पे मैंने अल्रेडी अन्बॉक्स करके आप लोगों को दिखाया और फिलाहल एड़ जबॉक्स करके आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ बहुत ही लाजब आप स्मार्टफोन है लुक्सर डिजाइन बहुत ही ज्यादा अट्राक्टिव है बेक बोड़ी के तरफ देखे कुछ इस तरीके से हमें कैमरा पार्ट देखने को मिल जाता है ट्रिपल लियर कैमरा और बेक ब्लू कलर है यह सबसे स्यदा अट्राक्टिव है डिवाइस की साइड में बोलिया हम आप है डाउन वडन नजर आता है पावर वडन इसके साथ में फिंगर पर इसके अनर नीचे के दरफ स्पीकर गेल टाइप सी बॉर्ड माइक्रोफोन सीम ड्रे भी दिया गया है उपर क क्वालिटी लोक्स डिजाइन मुझे तो खास करके बहुत ज्यादा चलगा आपको इसी स्मार्टफोन की लोक्स डिजन बिल क्वालिटी कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके जरूबत है अगर तोड़ा सा भी चलगा तो पर इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कर ज्यादा है 204 ग्राम इस फोन की वेट है और 8.3 mm तिकने इसके साथ यह डिवाइस है और आई पी 53 डास्ट एंड इस प्लेश रेजिस्टेंट है यह डिवाइस यह रिखिएगा और डिवाइस की बेक बोड़ी ओविसली ग्लास का बनाया गया है और फ्रॉंड में भी हमें का रहा है यानि मेव फर्जन इउजर इंडर्फेस जो अन्हीं है और यहां पे दिया गया है और यहां पे देखसे को कुछ इस तरीके से पन्छोल के साथ यहाँ पर नजर आ रहाए काफि एक लाड़ स्टाइप का हम पर डिस्प्रेइप कर दिया गया है जो बहुत ही बढ रखा गया है तो एक अच्छा quality का display है और 6.67 inches का यहाँ पे हमें full HD plus screen देखने को मिल जाता है 1018 to 2400 का pixels है 395 PPA रखा गया है front में Corning Gorilla Glass 5 का prediction दिया गया है तो एक बड़िया quality का display भी नजर आता है looks design के लबा यहाँ पे display भी काफी बड़िया दिया गया है performance के ओपर बात करूँ device में 8GB RAM है 256GB internal storage है additionally यहाँ पे 3GB RAM देखने को मिल जाता है और इसके लबा device में और दो variant है जो आता है 8GB 128GB और 6GB 128GB तीन अलग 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 प्राइस रेंज के हिसाब से है और इसी स्मार्टफोन में अलग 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 तीन खलर भी देखने को मिल जाता है और इसी स्मार्टफोन में जो प्रसर दिया गया है Qualcomm की दरफ से तकड़ा प्रसर दिया गया है जाद उस तो Qualcomm Snapdragon 695 एक 5G chipset है और यह जो device है काफी बढ़िया है गेमिंग के मामले में, स्पिट के मामले में क्योंकि Qualcomm Snapdragon 695 जो चिपसेट यानि प्रसर दिया गया है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा है जो Qualcomm Snapdragon 695 उक्टाकर प्रसर दिया गया है वो 6NF अब्रिकेशन में एक 5G chipset है इसके लवाँ इसी स्मार्टफोन में यहाँ पर देख सकते हो Android version भी हमें यहाँ पर 11 देखने को मिल रहा है अपगेड हो जाएगा बहुत ही जल्ट जैसे स्मार्टफोन को बढ़चेज़ करते हो तो यहाँ पर अपगेड हो जाएगा जो Android वर्जन है वो 12 हो जाएगा तो डिवाइज जो है वो काफी बढ़िया है आपको 256 जे भी वेरियन चाहिए तो भी खिरिज सकतो 128 जे भी वेरियन चाहिए तो भी अवालेवल है जो बैटरी है गजब का बैटरी लाइफ देखने को मिलेगा पावर वड़न के साथ में चाह दूस्तो यहाँ चलिए सट करते हैं देखते हैं किस तरीके से यह पूफोर्म करता है इसके लवा आप यहाँ पे पीन पेटर का इस्तमाल कर सकते हो या फिर फेस अनलोग का भी ऑप्शन अपालेवल है वह भी आप इस्तमाल करके डिवाइस को अनलोग कर पाऊगा तो सबी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है और सट अप करके देख लेते हैं किस तरीके से यह वोड़ करता है, स्लो होगा या फास्ट होगा, एंड noise स्पास्वार्फोन की जो यहाँ पर इंग फिंगясर पर सकनर है, हमने यहाँ पर देख सकते हो, काफी अच्छा है और सभी स्पेसिफिकेशन कहीं न कहीं अच्छा ही यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है अब चलिए बात कर लेते हैं कैमरा फीचर्स के उपर इसी रड्मी नूट 11 प्रो प्लास 5G स्मार्टफोन में हमें बैक बोडी में ट्रिपल डियर कैमरा देखने को म सब्सक्राइब बैक बोडी में काफी अट्राक्टिफ तरीके से दिखता है और डिवाइस की जो यहाँ पर विडियोग्राफी के उपर बात करो तो यहाँ पर फुल एच्टी यानि ताउसन एटी पी पे आप 30fps पे विडियो शूट कर पाऊगे रियर कैमरा और सफी कैमरा के साथ में जैसे ही आप केमरा ओपन करोगे तो तरहतर के यहाँ पर आप्यों देखने को मिल जाता है याम है जिसमें बहुत ही अच्छा डीटेल आ रहा है गाइस काफी अच्छा यहाँ पे केमरा क्वालिटी यानि जो आउटपुट है रिसाल्ट है रेडमी नूट 11 प्रो प्लास 5G स्मार्टफोन की वो डेफिनेटल अच्छा है मुझे फास्ट इंप्रेशन में रेडमी नूट 11 प्रो प्लास 5G स्मार्टफोन की कैमरा बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा और चले दोस्तों फिलाल बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में और तीनों ही वेरियंट की यहाँ पे प्राइस बताऊंगा और प्राइस रेंच के इसापसा डिवाइस कैसा है इसके बारे में यहाँ पे रिव्यू करूँगा जो इसी स्मार्टफोन की तीन वरियंट है जो बिज वरियंट है वो शुरू हो जाता है 6GB RAM, 128GB ROM के साथ में जिसका प्राइस है 19,999 रॉपेस एने वल्मस 20,000 का रिवाइज है 8GB 128GB वरियंट का प्राइस है 20,999 रॉपेस एने वल्मस 21,000 का रिवाइज है 8GB256GB का जो वेरियंट है उसका प्राइस है यानि यह जो स्मार्टफोन है इसका प्राइस है 22,999 रुपीज ये अनौल मॉस 23,000 का डिवाइस है तो प्राइस रेंज के इसाप से देखा जाए बाकी जो भी यहाँ पर हमने स्पेसिफिकीशन सा देखा है प्राइस रेंज के इसाप से डेफरेंटली बहुत ही अच्छा यह स्मार्टफोन है और 5G स्मार्टफोन है और काफी तकड़ा भी है तो यह दो दूस्तों रेड्मी नूट 11 प्रो प्लास 5G स्मार्टफोन के चैनल को बितिक सब्सक्राइब नहीं किया यहाँ पर नीचे दिये गए सब्सक्राइब बिटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा तब तक लिए बाई टेक क्यार एंड जैहिंद